Hello and welcome cyberworms, this is Anil Yadav and you are watching Cyber Guard powered by Neatroots. और आज का ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इसके अंदर हम टॉप 5 hacking tools के बारे में जानने वाले हैं जो कि हैकर्स मोस्टली यूज करते हैं। So without making any delay let's exploit. तो यहाँ पर हम जिस भी टूल्स के बारे में बात करने वाले हैं वो टूल्स बहुत ही खतरनाक है और उस टूल को आप अपने काली मशीन या फिर अपने ब्लैक आर्क लिनक्स या फिर जो भी आपका हैकिंग मशीन है उसके अंदर आप उसको इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम टॉप 5 hacking tools के बारे में बात करने वाले हैं जिसमें कि जो लास्ट वाला टूल है उसको आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा क्योंकि वो बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है और उसके बारे में सभी लोगों को जानना बहुत जरूरी होता है। तो इस लिस्ट में नंबर 5 पर आता है Fsociety, जो कि आप गिटहब पर सिंपली जाकर के सर्च करके इसको चेक कर सकते हैं। इस टूल के अंदर आपको बहुत सारे टूल्स मिल जाते हैं जिसको यूज करके आप सिंपली एक ही टूल का मदद लेकर के बहुत सारे हैकिंग परफॉर्म कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपका जो हैकिंग एफिशिएंसी है वो बहुत ही फास्ट हो जाता है और आप अपने विक्टिम के सिस्टम को बहुत ही इजीली एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं मेन्यू के अंदर आपको information gathering, password attacks, wireless testing, exploitation tools, sniffing and spoofing, web hacking, private web hacking, post exploitation और उसके सारे इंस्टॉलेशन और अपडेट्स, सारे रिपोजिटरीज आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। वैसे ये टूल बेस्ड है मिस्टर रोबोट के ऊपर। अभी जो भी cybersecurity की फील्ड में या फिर हैकिंग के फील्ड में है उनको मिस्टर रोबोट के बारे में पता ही होगा। बेसिकली मिस्टर रोबोट एक वेब सीरीज है जिसमें कि आपको रियल वर्ल्ड हैकिंग कैसे करते हैं उन सारे चीजों के बारे में वहां पर दिखाई गई है। तो यहाँ पर भी उसी तरह से कुछ इस टूल के अंदर भी है, जैसे कि स्टार्टिंग में इंफॉर्मेशन गैदरिंग, उसके बाद पासवर्ड अटैक्स के टूल्स और फिर वायरलेस टेस्टिंग के टूल्स, एक्सप्लॉयटेशन टूल्स, स्निफिंग और spoofing tools, web hacking tools, private web hacking tools और पोस्ट एक्सप्लॉयटेशन के टूल्स भी मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको इंस्टॉलेशन के लिए आपको यहाँ पर सारे लिंक्स और सारे यहाँ पर जो भी स्टेप्स है वो सब गिटहब्स के अंदर आपको मिल जाती हैं। तो इसी तरह से अब हम मूव करते हैं अपने 4 नंबर के टूल के ऊपर जो कि है Mask phish. तो Mask phish का काम क्या होता है कि ये क्या करता है कि फिशिंग लिंक्स क्रिएट करता है जिससे कि आप लोगों के प्राइवेट अकाउंट्स को भी एक्सेस ले सकते हैं। और ये इतना पावरफुल होता है कि जो वेबसाइट्स होती है उनका actual HTML page create कर देता है, जिससे कि जो विक्टिम होता है उसको समझ नहीं आता कि ये फेक है, फिशिंग पेज है या फिर ओरिजिनल है। जिससे कि मैक्सिमम टाइम में क्या होता है कि सोशल इंजीनियरिंग की मदद से जो स्कैमर्स होते हैं वो, वो विक्टिम्स के अकाउंट पासवर्ड्स और डिटेल्स निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर आपको गिटहब के अंदर इसके भी रिपोजिटरीज मिल जाएंगे, कैसे इंस्टॉल करना है, कैसे यूज करना है, वो सारी चीजें आपको मिल जाएंगी यहाँ पर। इसी तरह से अब हम मूव करते हैं अपने थर्ड नंबर के टूल के ऊपर, Steghide, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसको सिंपली आप अपने काली लिनक्स के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, Steghide टाइप करना है। उसके बाद ये आपसे परमिशन मांगेगा कि क्या आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं या फिर आप इसको simply sudo apt install steghide करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपने सिस्टम को अभी अपडेट नहीं किया है इसीलिए ये यहाँ पर एरर दिखा रहा है, बट नो वरीज, इसको हम अपडेट करके भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो बेसिकली इस टूल का काम क्या होता है कि यहाँ पर ये स्टेगनोग्राफी में यूज होता है। अभी जिसको स्टेगनोग्राफी नहीं पता तो स्टेगनोग्राफी का मतलब होता है कि इमेज के अंदर या फिर कोई वीडियो के अंदर डिटेल्स को इंजेक्ट करना।
जो कि आप किसी इमेज के अंदर इंजेक्ट करके किसी को सेंड करना चाहते हैं। तो ये क्या करता है कि एक तरह का एनोनिमस मैसेज सेंड करने में मदद करता है। और बहुत सारे जगहों पर क्या होता है कि जो हैकर्स होते हैं वो अटैक करने के बाद इसी तरह से स्टेगनोग्राफी करके अपना जो छाप होता है उसको छोड़ते हैं। तो ये टूल भी आप यूज कर सकते हैं, इसको सिंपली आप इंस्टॉल कर सकते हैं। आपको मैंने इंस्टॉलेशन प्रोसेस बता दिया है और उसके बाद आप इसको किसी भी इमेज के अंदर अपना मैसेज इंजेक्ट करके यूज कर सकते हैं। तो अब हम मूव करते हैं अपने सेकंड नंबर के टूल के ऊपर, जो कि है सीकर। तो इस टूल का काम होता है लोकेशन ट्रैक करने में सोशल इंजीनियरिंग की मदद से। तो ये टूल आपको पावर देता है कि आप सोशल इंजीनियरिंग की मदद से किसी की भी लोकेशन को ट्रैक कर सकें। तो इस टूल को आप अपने काली लिनक्स में भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ब्लैक आर्क लिनक्स में भी इंस्टॉल कर सकते हैं और इसका यूज ले सकते हैं। आप इसके इंस्टॉलेशन प्रोसेस को गिटहब में जा करके सर्च करके वहाँ पर इसके रिपोजिटरी के अंदर सब कुछ पढ़ सकते हैं कि कैसे ये वर्क करता है, कैसे इसको आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये टेस्टेड है काली लिनक्स के अंदर, ब्लैक आर्क लिनक्स के अंदर, Ubuntu, Fedora, Kali Net Hunter, Termux, Parrot OS, OS X. तो इसको आप अपने मोबाइल के अंदर भी यूज कर सकते हैं टर्मक्स के अंदर, जिसको कि आप यहाँ पर सिंपली आ करके इंस्टॉलेशन प्रोसेस के अंदर सिंपली इस लिंक्स को कॉपी करके पेस्ट करके उसके बाद इसको रन कर सकते हैं। तो अभी हम मूव करते हैं अपने नंबर वन hacking tool के ऊपर, जो कि है ओसिंटग्राम। तो बेसिकली ये टूल क्या करता है कि इसके नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि आखिर इसका काम क्या है। तो ये काम करता है ओपन सोर्स इंटेलिजेंस इंस्टाग्राम के ऊपर। तो इसकी मदद से आप इंस्टाग्राम यूजर्स के डिटेल्स निकाल सकते हैं। सिंपली आप इसके कमांड्स को कॉपी करके अपने मशीन के अंदर पेस्ट करके उसको इंस्टॉल कर सकते हैं और फिर इसको रन कर सकते हैं। और फिर आपको इसको रन करने के बाद अपने जो विक्टिम है उसका यूज़र नेम डाल देना। उसके बाद ये क्या करेगा कि उसका जो भी डिटेल्स पब्लिक है या फिर जो भी डिटेल्स निकल सकता है ये सब कुछ निकाल करके आपको शो कर देगा। सो गाइस ये था हमारा आज का सेशन जिसके अंदर हमने देखा top 5 hacking tools के बारे में। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए stay safe, stay secure, thank you and happy learning.